तो पिछले वीडियो में हम लोग बाइनोमियल्स का जो पार्ट था कि परमुटेशन और कॉम्बिनेशन का थोड़ा सा यूज एनसीआर और एनपीआर का, सॉरी एनसीआर और फैक्टोरियल आर का, ये सब चीज़ें हम लोग पढ़ चुके हैं। तो हम बता रहे थे कि आपको इसके पहले के पहले वाले वीडियोस में शायद कि अगर आपके कोफिशिएंट्स को पता करना हो, ये सारे कोफिशिएंट्स को, तो इसको हम पता करने का तरीका बता सकते हैं। इसी में ना दिक्कत हो रही थी हमें, याद है कुछ? हम ये वाला तो लिख ही ले रहे थे ना कि पावर चार है, फिर A cube B, A square B square, A B cube, B का पावर फोर, ये कर ले रहे थे। हमें दिक्कत हो रही थी ये कोफिशिएंट्स को जनरेट करने में। अब कोई दिक्कत नहीं होगी। क्यों दिक्कत नहीं होगी? देखो ये वन है ना, आप क्या कर लो, यहाँ पे वन छुपा रहता है, यहाँ पे वन छुपा रहता है, यहाँ वन है, यहाँ टू है, और यहाँ आपका बी स्क्वायर, यहाँ वन है, मतलब वन टू वन। याद करिए वन टू वन, ऊपर में केवल वन, ऊपर में केवल वन, और नीचे में याद करिए वन थ्री थ्री वन, याद है वन थ्री थ्री वन। आप क्या कर लो, ये अपर इंडेक्स को देखो, अपर इंडेक्स तुम्हारा थ्री है, तुम यहाँ पे क्या कर दो, थ्री सी जीरो से स्टार्ट करो, थ्री सी जीरो से स्टार्ट करो, ये इसके लिए three C G, three C one कर लो, फिर three C, three C two कर लो, और फिर थ्री सी थ्री कर लो। समझ रहे बात को? तुम थ्री सी फोर कर भी नहीं सकते हो। बताए थे ना कि एनसीआर का क्या कंडीशन है कि एन हमेशा बड़ा या बराबर होगा आर से, तो आर कभी बड़ा नहीं निकल सकता है। समझ रहे बात को?
Yes sir.
तो अब जरा बताओ कि क्या तुम्हारा थ्री सी जीरो का वैल्यू वन आएगा,
Yes sir.
Three C one का वैल्यू थ्री आएगा, बताए थे ना?
Yes sir.
Three C to का वैल्यू थ्री आएगा, याद करवाए थे। थ्री सी थ्री का वैल्यू क्या आएगा, सॉरी थ्री सी टू था ना, थ्री सी टू का वैल्यू, थ्री सी टू का वैल्यू थ्री आएगा।
Yes sir.
निकाल के देख लो अगर ज़्यादा टेंशन हो रहा है तो। थ्री सी टू का मतलब क्या हुआ, तीन गुना दो और नीचे दो गुना एक, दो से दो गया तीन आ गया। थ्री सी वन का वैल्यू अगर निकालना है क्या करेंगे, तीन बस एक बार और नीचे तीन गुना, मतलब एक फेक्ट, समझ रहे बात को ना, एक केवल होगा ना,
Yes.
एक होगा केवल तो तीन आएगा। समझ रहे बात को? अब अगर इसका अपर इंडेक्स फोर है तो ये शुरू हो जाएगा फोर सी जीरो से, फिर यहाँ पे क्या होगा फोर सी वन, यहाँ क्या होगा फोर सी टू, यहाँ क्या होगा फोर सी थ्री, समझ रहे हो? और यहाँ क्या होगा फोर सी फोर। अब फोर सी जीरो का वैल्यू क्या हो जाएगा, याद करो बताया गया था फोर सी जीरो का वैल्यू वन होता है, फोर सी वन का वैल्यू फोर बताया गया था ना, फोर सी टू का वैल्यू दिक्कत है हो रहा है निकालने में, तो क्या करेंगे, चार गुने दो कर देंगे, दो तक, और नीचे दो गुने एक, दो से दो कट गया, चार आ गया। कुछ गड़बड़ किए हैं क्या? फोर सी वन के बाद फोर सी टू आ रहा है कि नहीं आ रहा है? सॉरी, चार गुने तीन होगा ना पहले, तो चार गुने तीन होगा ना, तीन दुना के छः आ गया ना। गड़बड़ हम कर दिए थे, चार के बाद दो लिख दिए थे, एक ही कम करेंगे ना। फिर फोर सी थ्री का मतलब चार आना चाहिए, देखो तो फोर गुने क्या लिख देंगे, एक बात बताओ, फोर सी थ्री को हम फोर सी वन भी तो लिख सकते हैं। फोर सी थ्री को फोर सी वन लिखने बताए थे,
Yes sir.
तो चार आएगा कि नहीं आएगा? आप वैसे भी करके देख लो, आ जाएगा। और फोर सी फोर वन, अब क्या ये समझ गए?
Yes sir.
तो अब समझ गए तो देखो अब मजा आने वाला है। अब जरा समझो, जरा समझो कि ए प्लस बी का पावर सेवन लिखना है तो सेवन सी जीरो से स्टार्ट होगा, बोलो।
Yes sir.
और ए का पावर सबसे पहले तो पावर कहाँ जाता है, सेवन जाता है, जाता है ना। फिर प्लस सेवन सी वन होता है, फिर ए का पावर एक घटते जाता है, बी का पावर बढ़ते जाता है, मतलब ये ए का पावर छः हो जाएगा, बी का पावर एक हो जाएगा, छः एक साथ मेंटेन। फिर सेवन सी टू, ए का पावर एक घटेगा और पाँच, बी का पावर एक बढ़ेगा दो, ताकि पाँच दो सात हमेशा मेंटेन रहे इस पावर के बराबर, याद है छः एक सात। फिर आपका सेवन सी थ्री, फिर ए का पावर चार, बी का पावर तीन, बी का पावर एक बढ़ेगा, फिर plus seven C four, A का पावर तीन, बी का पावर चार, फिर plus seven C five, A का पावर दो, बी का पावर पाँच, फिर plus seven C six, A का पावर एक और बी का पावर छः, फिर सेवन सी सेवन और बी का पावर सेवन। क्या अब हम लिख पाएंगे सारे चीज़ का एक्सपेंशन की कोई दिक्कत हो रही होगी हमको? लिख लेंगे। समझ में आ रही है बात? आ रही है बात कि नहीं आ रही है? फिर से समझाएं, आ रही है?
नहीं समझ में आ रहा है, आ रहा है सर।
अब a plus B का पावर अगर मान लो हम n कर दें, a plus B का पावर n कर दें, इसी को तो हमको पढ़ना था, इसी को तो हमको पढ़ना था। X plus y का पावर अगर n हो तो क्या करेंगे? जब सेवन था तो सेवन सी जीरो से स्टार्ट हुआ था, अब क्या से स्टार्ट होगा? एन सी जीरो से।
पहला वाला पे पावर पूरा जाता था सबसे पहले, तो एक्स पे पावर क्या जाएगा, सेवन, सेवन जाएगा कि एन जाएगा, ये बता दो पहले। एन जाएगा ना, ये दोनों का गैप जाता था, याद कर लेना, एन माइनस जीरो एन जाएगा। फिर अगला एन सी वन, फिर एन सी टू, फिर एन सी थ्री। अब एन सी वन जब लिखते हो ना तो याद करो जो पहल का होता है ये एक्स, उस पे पावर दोनों का डिफरेंस जाता है, एन माइनस वन जाता है। और जो दूसरा नंबर होता है ना वाई, उस पे पावर ये लोअर सफिक्स जाता है, देख लो जाएगा कि नहीं जाएगा, तभी ना पावर जो जुट के एन आएगा। एन माइनस वन और वन जोड़ेगा तो एन आ जाएगा, बोलो।
Yes sir.
फिर एन सी टू लिखा हुआ है, एक्स पे पावर क्या दें तुम खुद बोलो, एन माइनस टू दोनों का गैप, और वाई पे पावर नीचे का लोअर सफिक्स दो, फिर प्लस एन सी थ्री लिखें, एक्स पे पावर क्या दें, दोनों का difference N minus three, Y पे पावर क्या दें three, plus dot dot dot, last में क्या होगा एन सी एन, एक्स पे पावर क्या जाएगा एन माइनस एन जीरो होगा, और वाई पे पावर एन। याद करो पहला टर्म और लास्ट टर्म में ए का पावर सेवन बी का पावर सेवन आना चाहिए, आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए बोलो। याद है तुम्हें ए प्लस बी के होल क्यूब में भी तुम्हारा शुरू में ए क्यूब आता था और लास्ट में बी क्यूब आता था। ए प्लस बी के होल स्क्वायर में भी तुम्हारा शुरू में ए का स्क्वायर आता था, लास्ट में बी का स्क्वायर आता था, उसमें कोफिशिएंट वन वन होते थे, याद है कुछ? एन सी जीरो वन आएगा, एन सी एन वन आएगा। बात समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो बताओ। एन सी जीरो का वैल्यू याद करवाए थे कि नहीं? एन सी जीरो वन होता है, एन सी एन वन होता है, इसी दिन के लिए नहीं याद करवाया गया था। चीजों को आप शुरू से पढ़ के आओगे तभी समझ में आएगा। अगर आप पिछला वीडियो नहीं देखे हो तो ये हम, हम कैसे पढ़ा रहे हैं, हम पिछला वीडियो मान के ना पढ़ा रहे हैं कि ये पढ़े हुए हो तो ये पढ़ा रहे हैं। आप पीछे का स्किप कर दो, ये पढ़ने आ जाओ डायरेक्ट, तब तो मज़ा आ जाएगा ना, फिर <laughs> ऊपर से निकल जाएगा फिर चीज़ें। क्या ये बात समझ में आ रही है?
Yes sir.
इसके आगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। यही है binomial expansion आपका, इसी के लिए इतनी मेहनत हुई थी।
इसी चीज़ के लिए इतनी मेहनत हुई थी ताकि आप इस पैटर्न को लिख पाएँ, और लिखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि यहाँ से अब बहुत ज़्यादा ऑब्जर्वेशन होगा। एक और बात बताओ, एक और बात बताओ कि अगर तुम में से हम पूछेंगे कि ए प्लस बी में क्या गो टर्म है, पावर एक है, तो दो गो आया है टर्म, आया है कि नहीं आया है?
यस सर आया है।
अगर हम तुमसे पूछे कि ए प्लस बी के होल क्यूब में कितने टर्म हैं, याद करो, A cube plus three A square B plus three A B square plus B का पावर क्यूब, कितने टर्म आए? एक दो तीन चार आया।
Yes sir.
जितना पावर होता है उससे एक ज्यादा होता है टर्म, मान लिए? अरे मानोगे कि नहीं मानोगे? पावर अगर सात होगा तो तुम सोचो कि सात जी सी जीरो से स्टार्ट होके कहाँ जाएगा, सेवन सी सेवन तक। तो अगर जीरो से स्टार्ट हुआ है, तुम सोच के देखो कि वन से स्टार्ट होता तो एक से लेके सात तक सात को टर्म होता, लेकिन जीरो से स्टार्ट हुआ तो एक बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा?
एक term.
आठ को, माने जीरो से स्टार्ट हो रहा है ना, सेवन सी जीरो हो रहा है ना,
Yes sir.
तो इसीलिए एक टर्म बढ़ जा रहा है। तो अगर हम पूछे कि x प्लस वाई का होल पावर एन में नंबर ऑफ टर्म्स कितने होंगे, एन होंगे कि n plus one?
Sir n plus one.
N plus one, क्योंकि एन सी जीरो से स्टार्ट होकर एन सी एन पे गिर रहा है। तो अगर एन सी वन से स्टार्ट होता तो एक दो तीन लगातार होता तो एन गो टर्म होता, तो एन सी जीरो वाला एक टर्म बढ़ जा रहा है, इसीलिए नंबर ऑफ टर्म्स की संख्या कितनी हो जाएगी,
N plus one.
N plus one. दूसरा ऑब्जर्वेशन क्या है, प्रत्येक टर्म में एक्स और वाई का जो पावर का सम है वो इस अपर इंडेक्स के बराबर आना चाहिए, एन के बराबर। यहाँ देखो एक्स का पावर एन आ रहा है, एक्स का power n minus one, one को जोड़ोगे तो वन और माइनस वन कैंसिल आउट होके एन आ जाएगा। एन माइनस टू और टू को जोड़ोगे तो दो दो कैंसिल होके एन आ जाएगा। एन माइनस थ्री और थ्री को जोड़ोगे ये कैंसिल होके एन आ जाएगा। याद है, यही कुछ इसमें भी था, दो और एक तीन, दो और एक तीन। तो ये एक ऑब्जर्वेशन है कि प्रत्येक टर्म में जो एक्स और वाई का जो पावर का सम है वो क्या आता है तुम्हारा, जो अपर इंडेक्स है उसके बराबर आता है। दूसरा ऑब्जर्वेशन क्या है कि ये जो पहला टर्म है उसका पावर तो घटते जाता है आगे बढ़ते समय, समझ रहे हो, लेकिन y का पावर क्या होते जाता है, बढ़ते जाता है। यहाँ पे हम कह सकते हैं कि y का पावर जीरो था क्योंकि वहाँ कुछ नहीं था तो y का पावर जीरो एक होता है ना। अब एक के गुना करने से कोई फर्क पड़ेगा क्या?
तो y का पावर जीरो, y का पावर वन, y का पावर टू, y का पावर थ्री, तो y का पावर तो बढ़ रहा है, मतलब सेकेंड एंट्री वाला y बढ़ रहा है पावर। अब पहला एंट्री वाला जो पावर है n से शुरू हुआ और घटते क्रम में गया। समझ गए बात को? अरे बात समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो?
समझ रहे हैं सर।
ये, ये हम बता रहे थे ना कि एक जो होता है ना पहला टर्म x, उस पे पावर घटते जाता है। जैसे n है, फिर x के पावर n माइनस वन हुआ, फिर x का पावर n माइनस टू हुआ, n माइनस थ्री हुआ, इस तरह से घटते घटते वो x का पावर जीरो पे ख़त्म हो गया। और जो सेकेंड होता है y, उस पे पावर बढ़ते जाता है। जैसे y का पावर एक, y का पावर दो, y का पावर तीन, y का पावर n तक गया। समझ रहे हो बात को?
Yes sir.
दूसरा चीज एक और देख लो कि जो c का लोअर सफिक्स है जीरो, चाहे वन, चाहे टू, चाहे थ्री, वो सेकेंड एंट्री का पावर बन जाता है। Y का पावर जीरो बन गया, y का पावर वन बन गया, ये दो जो है वो y का पावर दो बन गया, ये तीन जो है y का पावर तीन बन गया, ये जो n है y का पावर n बन गया। समझ रहे हो बात को?
Yes sir.
और क्या बोल सकते हैं, x का पावर दोनों का डिफरेंस है n minus zero, n minus zero n आएगा, यहाँ x का पावर देखो n माइनस वन आएगा, यहाँ x का पावर देखो n माइनस टू आएगा, यहाँ x का पावर देखो n माइनस थ्री आएगा। अरे बोलो बच्चे,
Yes sir.
एक और बात बताओ, एक और बात बताओ, बहुत महत्वपूर्ण बात, एन सी जीरो का वैल्यू एन सी एन के बराबर होगा कि नहीं होगा?
होगा सर।
एन सी वन का value N C N minus one के बराबर होगा कि नहीं होगा?
Yes sir होगा।
होगा सर।
क्योंकि आपको बताया था ना फार्मूला, एन सी आर बराबर N C N minus R, इसीलिए पहला N C zero last N C N के बराबर होता है, पहला एन सी वन सबसे लास्ट का N C N minus one आएगा यहाँ पे, एक्स का पावर वन और वाई का पावर एन माइनस वन, तो ये वाला टर्म और ये वाला टर्म का कोफिशिएंट सेम होगा। तो आप गौर से देखे भी होगे कि तुम्हारा जितना भी पास्कल था उसमें पहला वन वन किनारे किनारे वन वन आता था, दूसरा दूसरा मैच करता था, इससे वाला मैच करता था। याद है कुछ?
Yes sir.
नहीं याद है?
ए प्लस बी का स्क्वायर लिखते थे तो A square plus two A B और प्लस बी स्क्वायर, यहाँ पे तो कोई दिक्कत है नहीं। ए प्लस बी का होल क्यूब लिखते थे तो A cube plus three A square B plus three A B square plus B का क्यूब। तो यहाँ एक एक मैच किया, यहाँ तीन तीन मैच किया, यहाँ पे तो दो है ही नहीं है, एक एक मैच कर ही रहा है ना। फिर याद करो ए प्लस बी का पावर जो हम चार लिखे थे उसमें क्या हुआ था, वन आया था, फिर अगला तीन और एक चार आया था, फिर तीन तीन छः आया था, फिर तीन एक चार आया था, फिर आपका एक आया था। तो एक से एक मैच किया था, चार से चार मैच किया था, छः तो अकेला है ही। तो हमेशा हमेशा ये चीज़ होता है, समझ रहे हो बात को?
Yes sir.
ये हमेशा होता है कि शुरू से लेके जितना डिस्टेंस पे हो, शुरू से लेके जितना डिस्टेंस पे हो, अंत से आप उतना ही डिस्टेंस पहले आ जाओ तो वहाँ का बाइनोमियल कोफिशिएंट्स दोनों बराबर होते हैं। जैसे शुरू में एन सी जीरो आएगा, लास्ट में एन सी वन आएगा, वो दोनों कोफिशिएंट बराबर ही होंगे। सेकेंड नंबर पे आएगा N C one, second last last आएगा N C N minus one, वो दोनों कोफिशिएंट बराबर होंगे, जो कि बराबर दिखा रहे हैं। यही सारे ऑब्जर्वेशंस थे तुम्हारे, बस हो गया ये। उसके बाद आप काम कर सकते हो, बाइनोमियल पढ़ने लायक हो चुके हो, क्वेश्चंस वगैरह बना सकते हो, ऑब्जर्वेशंस कर सकते हो, और सब चीज़ें अगले क्लास में देखेंगे, ठीक है ना। थैंक यू, आज इतना ही।